आज इस वीडियो में गाइस बात करेंगे moov pain relief specialist मलम के बारे में। इस मलम को कब और कैसे इस्तेमाल करें, यानी लगाने का सही तरीका क्या है, पूरा जानकारी देंगे इस वीडियो में। तो दोस्तों वीडियो को कंप्लीट लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, welcome back to my channel. Moov pain relief specialist मलम को यूज़ किया जाता है पेन से रिलेटेड प्रॉब्लम में, जैसे मास्कुलर पेन की प्रॉब्लम में इस जेल को यूज़ किया जाता है, लो बैक पेन में यूज़ किया जाता है, हाथों की जॉइंट की पेन में यूज़ किया जाता है, गर्दनों की दर्द की पेन में इस्तेमाल किया जाता है इस जेल को। और दोस्तों इस मलम का दोस्तों काफ़ी अच्छा बेस्ट रिजल्ट को मिलता है। मास्कुलर पेन की प्रॉब्लम में दोस्तों ये जेल लगाने के बाद जो गर्दन की दर्द होता है या मास्कुलर पेन होता है या लो बैक पेन होता है वो दोस्तों कम होने लगता है। इस मलम का दोस्तों काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। जैसा नाम है ऐसा इसका काम है गुणों के कारण से। बहुत ही अच्छा बेस्ट ब्रांडेड प्रोडक्ट है दोस्तों moov pain relief specialist gel दोस्तों। सो गाइज अगर आपको मांसपेशियों में दर्द है तो भी अभी जेल को यूज़ कर सकते हैं। अगर गाइज मास्कुलर पेन की प्रॉब्लम है जैसे लो बैक पेन तो भी अभी जेल को यूज़ कर सकते हैं। अगर गाइज हाथों की जॉइंट में पेन है तो भी अभी जेल को यूज़ कर सकते हैं। गाइज अगर गर्दनों में पेन है तो भी अभी जेल को यूज़ कर सकते हैं। अगर गाइज कमर में दर्द है ज़्यादा तो भी अभी जेल को यूज़ कर सकते हैं। अगर गाइज पैरों की हड्डियों में हड्डियों की जॉइंट में पेन है तो भी अभी जेल को यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। ये बहुत ही अच्छा बेस्ट दोस्तों moov pain relief specialist gel है दोस्तों। अगर गाइस घुटनों की हड्डियों में दर्द है तो भी अभी जेल को यूज़ कर सकते हैं। आइए जानते हैं इस्तेमाल करने का सही तरीका क्या है, कब और कैसे इस्तेमाल करना चाहिए। सो दोस्तों पहला क्या करना है, हाथ में लेना है moov gel को। लेने के बाद दोस्तों जिस जगह के एरिया में दर्द है उस जगह के एरिया में दोस्तों अप्लाई करना है। आप इस जेल को दोस्तों टू टाइम यूज़ कर सकते हैं, यानी सुबह में एक टाइम यूज़ कर सकते हैं, शाम में भी एक टाइम यूज़ कर सकते हैं moov pain relief specialist gel को दोस्तों। सो दोस्तों अगर इसका प्राइस की बात किया जाए तो गाइस इसका प्राइस है नाइन्टी नाइन रुपीज़ दोस्तों, यानी ट्वेंटी ग्राम का साथ आता है। आपको किसी भी मेडिकल स्टोर में, फार्मेसी में दोस्तों आपको ये मिल जाएगा moov pain relief specialist gel. अगर दोस्तों इसका कंपोजिशन कंटेंट की बात किया जाए तो गाइस आप देख सकते हैं इसका कंपोजिशन कंटेंट सबको दिया गया है। सो दोस्तों अगर इसका साइड इफेक्ट की बात किया जाए तो गाइस इतना कॉमन साइड इफेक्ट नहीं है moov gel का। अगर आप डॉक्टर की परामर्श लेकर कंसल्टेशन करके इस मलम को यूज़ करेंगे तो इसका साइड इफेक्ट वगैरह नहीं होगा। और दोस्तों कुछ सावधानियाँ बात जैसे सोलह साल की कम उम्र वाले बच्चा इस जेल को ना लगाए। और दोस्तों अगर प्रेगनेंसी चल रहा है, प्रेगनेंसी के दौरान अगर पेन होता है तो आप इस जेल को यूज़ करने से पहले डॉक्टर की परामर्श ज़रूर लें। अगर डॉक्टर आपको रिकमेंडेशन करता है देने के लिए, यूज़ करने के लिए तो भी आप लगा सकते हैं, अगर नहीं देता है तो ना लगाए। अगर गाइस प्रेगनेंसी नहीं है, नॉर्मल पेशेंट है तो भी अभी जेल को यूज़ कर सकते हैं डॉक्टर की परामर्श लेकर। सो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, फिर एक नया नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए बाय, जय हिंद दोस्तों। अगर आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई और बहनों चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को करिए लाइक। अगर आपका मन में कोई क्वेश्चन है, कोई सवाल आप कहना चाहते हैं तो दोस्तों आप मेरा कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं इसका रिप्लाई दूंगा। वीडियो को दोस्तों पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for watching everyone. Channel को कीजिए सब्सक्राइब और वीडियो को करिए लाइक, इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ।